नमस्कार, मैं हूं निवेदिता। पिछले कुछ दिनों में Aadhar card और उससे जुड़ी सेवाओं को जारी करने वाली संख्या U I D A I ने PVC Aadhaar card जारी किए हैं। तब से देश के लोगों में एक तरह से डर बन गया है कि Aadhar card बदल गया है और अब पुराना मान्य नहीं होगा। कुछ लोग ये भी सोच रहे हैं कि अब एक बार फिर लाइन में खड़ा होना पड़ेगा और दोबारा Aadhar card बनवाना पड़ेगा। लेकिन U I D A I ने एक ट्वीट करके अपनी बात रखी है और कहा है कि PVC Aadhaar card के आने से पुराने Aadhaar card अमान्य नहीं होंगे। U I D A I ने कहा कि देश में तीनों प्रकार के Aadhaar card मान्य होंगे। U I D A I ने ट्वीट करते हुए कहा कि निवासी अपनी सुविधा के अनुसार आधार के किसी भी रूप का उपयोग करने का विकल्प चुन सकते हैं। आधार के सभी रूपों को वैधता के साथ पहचान के प्रमाण के रूप में स्वीकार्य है। बिना आधार के एक रूप को दूसरे पर वरीयता देने के बिना। इसके साथ ही साथ U I D A I ने यह भी कहा है कि किसी तरह के कोई सवाल हैं तो आप सवाल पूछ सकते हैं। U I D A I ने पहले दिन Aadhar card का अनावरण किया था, जो क्रेडिट और डेबिट कार्ड की तरह दिखता था। ये Aadhaar card रखना आसान है और इसका जीवन लंबा है। U I D A I के अनुसार कोई भी शख्स Aadhaar card बनवा सकता है। इसके लिए आपको U I D A I को पचास रुपए का भुगतान करना होगा। इसके लिए U I D A I की website U I D A I dot G O V dot in पर जाकर आप इसे बनवा सकते हैं। ये Aadhaar card स्पीड पोस्ट के जरिए ग्राहक के घर भेजा जाएगा। PVC Aadhaar card में होलोग्राम, गुड़ लोचे पैटर्न, घोस्ट इमेज और माइक्रो टेक्स्ट जैसी नवीनतम सुरक्षा विशेषताएं हैं। ये कार्ड प्लास्टिक से बना है। इस पर आपके सभी विवरण हैं। पहले Aadhaar card डाक से घर आता था। कई कारण ग्राहकों को ये समय पर वितरित नहीं किया जाता था। इसके लिए U I D A I नागरिक समर्थन की सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड करने की सुविधा भी प्रदान की है। इसके साथ ही आप U I D A I की वेबसाइट से ई आधार डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही आप इसका प्रिंट आउट भी ले सकते हैं और किसी भी योजना या सरकारी काम में इसका उपयोग कर सकते हैं। तो अब आप पूरा नियम समझ चुके होंगे। अब आपको घबराने की जरूरत नहीं। अगर आपके पास पुराना है तो वो भी काम करेगा और अगर नया बनवाया है तो वो भी काम करेगा। सरकार ने सिर्फ उसमें नए नियम जोड़कर Aadhaar card को मजबूत कर दिया है, इसके अलावा और कुछ नहीं।